दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। पिछले कई वीडियोस में मैं आपसे लगातार चर्चा में हूं कि haryana congress के चेहरे कौन हो सकते हैं लोकसभा के लिए। haryana congress की जो स्क्रीनिंग कमेटी है, स्क्रीनिंग कमेटी ने जो नाम भेजे हैं पैनल बनाकर, जिस पर कि अब चर्चा होनी है, जिस पर कांग्रेस की इलेक्शन कमेटी सीईसी चर्चा करेगी, सीईसी चर्चा करेगी चार तारीख को, जिस पर चर्चा होनी है, और चार तारीख की शाम को या पाँच तारीख को अपने जो कैंडिडेटों का अनाउंस कर सकती है कांग्रेस। मैं लगातार उन सबको लेकर उन नामों पर आपसे चर्चा में हूं। पिछले वीडियोस में मैंने आपसे बात की है फरीदाबाद की, गुरुग्राम की, भिवानी महेंद्रगढ़ की, करनाल की, हिसार की, रोहतक की। कुरुक्षेत्र लोकसभा पहले से ही अनाउंस है क्योंकि वो इंडिया गठबंधन ने अपने गठबंधन के तहत आम आदमी पार्टी को दी है। और अब मैं आपसे बात करने चला हूं एक और महत्वपूर्ण सीट जो पंजाब और राजस्थान से बिल्कुल कनेक्ट है। मैं आपसे बात करूंगा अब सिरसा लोकसभा सीट को लेकर। haryana की एक महत्वपूर्ण सीट, वो सीट जो मैंने आपको बताया कि पंजाब और राजस्थान की राजनीति से कहीं प्रभावित होती है और कहीं वहाँ की राजनीति को प्रभावित करती है। इसके साथ साथ सिरसा लोकसभा सीट जो चौधरी देवीलाल की कर्मस्थली रही है, चौधरी देवीलाल की कर्म भूमि रही है सिरसा, और वो सिरसा जहाँ पर कि आज भी चौधरी देवीलाल का परिवार कहीं ना कहीं अपना असर रखता है। उस सिरसा लोकसभा के लिए कांग्रेस की क्या रणनीति है, मैंने आपको पिछले वीडियो में एक बार बताया भी था पहले भी कि kumari selja को लेकर कांग्रेस के अंदर गंभीर मंथन का दौर है। पिछले कुछ वीडियोस में मैंने आपसे जिक्र किया था कि kumari selja ने भी कह दिया है अपने खुद के अपने यूट्यूब चैनल पर, उन्होंने कहा कि अगर कांग्रेस मुझे सिरसा चाहे, अंबाला चाहे, जहां चाहे मैं वहां से के लिए तैयार हूं। हालांकि पहले kumari selja ये कहती रही थी कि वो विधानसभा का चुनाव लड़ना चाहती हैं, लेकिन मुख्यमंत्री बनने के लिए जब वो समय आएगा तो तब देखा जाएगा। और अब लोकसभा का दौर है और कांग्रेस की अग्नि परीक्षा है लोकसभा के लिए खुद को प्रूव करना। तो haryana के दस लोकसभा सीटें हैं, बहुत महत्वपूर्ण है haryana. पिछली बार दस की दस लोकसभा सीटें जीत गई थी भारतीय जनता पार्टी। अब की बार क्योंकि पूरे देश के अंदर कांग्रेस इंडिया गठबंधन बना करके अपनी ताकत बढ़ाने की जुगत में है, तो इस लिहाज से haryana बहुत महत्वपूर्ण है और haryana की सभी लोकसभा सीटें महत्वपूर्ण हैं।
एक सीट जो गठबंधन में दे दी कुरुक्षेत्र की, वहां तो कांग्रेस के लिए काम करना ही है, बाकी नौ सीटों पर भी कांग्रेस को अपना सबसे बेहतरीन करके दिखाने की चुनौती होगी। एक तरफ जहां भारतीय जनता पार्टी 10 की 10 लोकसभा सीटें बचाने के लिए काम करेगी, तो कांग्रेस के लिए होगा कि किसी भी प्रकार से अपने पक्ष में अधिक से अधिक नतीजे कर लिए जाएं। तो पिछले वीडियोस में मैं आपसे कई सीटों का जिक्र कर चुका हूं और मैंने आपसे कहा कि इस वीडियो में मैं आपसे सिरसा की बात करूंगा और सिरसा के साथ मैंने सीधा आपको कनेक्ट किया kumari selja के साथ। kumari selja की कर्म भूमि रही है सिरसा। kumari selja उन्नीस सौ अट्ठानवे तक चुनाव लड़ती रहीं। उन्नीस सौ अट्ठानवे में वो चुनाव हारी थी यहाँ से डॉक्टर सुशील इंदौरा से, इंडियन नेशनल लोकदल ताऊ देवीलाल के परिवार की पार्टी, और उसके प्रत्याशी थे डॉक्टर सुशील इंदौरा। उनसे चुनाव हार गई थी kumari selja और kumari selja ने उसके बाद सिरसा का रुख नहीं किया। उसके बाद kumari selja चली गई चली गई राजनीति करने अंबाला लोकसभा में। हालांकि वहाँ एक बार वो राज्यसभा के मेंबर भी रही और अंबाला से लोकसभा का चुनाव लड़ी भी, जीती भी, हारी भी। अब 2024 के लिए क्या तैयारी है? राजनीतिक लोग बताते हैं कि सिरसा से kumari selja ने अंबाला का रुख यूं किया था कि उनकी चौधरी भजनलाल परिवार के साथ टसल्स हो गए थे और उन टसल्स के चलते कि चौधरी भजनलाल परिवार का भी असर वहां पर है सिरसा लोकसभा में, और वहां पर दिक्कत ना हो इसलिए बचाव के लिए वो अंबाला चली गई थी। और अब भी कांग्रेस की वो गुटबाजी जो चौधरी भजनलाल के टाइम पर थी, भले ही भजनलाल का परिवार केवल चंद्रमोहन जी को छोड़कर बाकी सारा जा चुका है, कुलदीप बिश्नोई जा चुके हैं बीजेपी के अंदर, रेणुका जा चुकी हैं बीजेपी के अंदर, उनके पुत्र जा चुके हैं विधायक जी भव्य बिश्नोई बीजेपी के अंदर, लेकिन जितना असर चौधरी भजनलाल का रहा वही असर हुड्डा साहब का भी है। अब सिरसा लोकसभा को लेकर के आपसे बात करते हैं कि सिरसा की रणनीति क्या है। चौधरी दलबीर सिंह सिरसा से सांसद रहे, kumari selja के पिता हैं, संसद केंद्र के सरकार के अंदर वो मंत्री भी रहे और कांग्रेस आला कमान के अंदर सैलजा का अपना एक कद है, एक अपना वजूद है। और उसको देखते हुए सबसे पहली बात तो ये थी कि सैलजा के लिए कहीं भी दिक्कत नहीं है, वो दो रिजर्व सीटें haryana की हैं, सिरसा और अंबाला, वो जहां चाहेंगी वहां उनको टिकट मिल जाएगा और कांग्रेस आला कमान जहां चाहेगा उनको लड़वा देगा, सैलजा वहां के लिए मान जाएंगी। लेकिन जो राजनीतिक सूत्र कह रहे हैं कि सैलजा के लिए सिरसा ज़्यादा मुफीद है, जो कांग्रेस की गुटबाजी वाली राजनीति भी है, तो आप माने सिरसा के अंदर नरवाना सीट भी आती है जींद जिले की, नरवाना विधानसभा रिजर्व है, वहाँ पर जितना प्रभाव चौटाला परिवार का और उससे कहीं ज़्यादा परिवार सुरजेवाला परिवार का रहा है, वो साथ में है। kumari selja का अपना खूब ठीक ठाक असर रहा है उस एरिया के अंदर, सिरसा लोकसभा के अंदर, फतेहाबाद जिले के अंदर भी। इधर भजनलाल जी के बेटे चंद्रमोहन जी सैलजा जी के साथ हैं, तो जो चौधरी भजनलाल के नाम का वोटर्स है वो चंद्रमोहन उनकी मदद करेंगे वहाँ पर ज़रूर, इस लिहाज से। और kumari selja खुद इतनी सक्षम है सिरसा लोकसभा के लिए कि वो अपना काम खुद कर सकती हैं। साथ साथ ये भी कहा जाता है कि कांग्रेस के लिए ये चुनाव अग्नि परीक्षा का चुनाव है। जिस प्रकार कांग्रेस की गुटबाजी है, लेकिन गुटों की बाजी में भी कांग्रेस के लिए एक एक सीट पर अपनी जान की बाजी लगा देना सबसे महत्वपूर्ण रहेगा। और मुझे लगता नहीं कि इस बदले हुए वर्तमान परिदृश्य के अंदर जो राजनीतिक हालात, राजनीतिक माहौल बना हुआ है, विधानसभा चुनाव तो बाद में देख लेंगे, लोकसभा चुनाव जीतना कांग्रेसियों के लिए चुनौती होगी। और सिरसा लोकसभा पर जो राजनीतिक लोग हैं, जो राजनीति की बातें किया करते हैं, वो ये भी जानते हैं कि अगर हुड्डा साहब ने किसी प्रकार से सैलजा का विरोध ना किया तो फिर kumari selja बड़ी आसानी से सिरसा की सीट निकाल कर ले आएंगी। और वैसे भी अशोक तंवर को जब से वहाँ पर भारतीय जनता पार्टी ने अपना प्रत्याशी बनाया है, आप ध्यान कीजिए तो 2019 के लोकसभा चुनाव में अशोक तंवर प्रत्याशी थे कांग्रेस के, और उस चुनाव में वो चुनाव हार गए थे सुनीता दुग्गल से। अब की बार सुनीता दुग्गल जी का टिकट काट दिया बीजेपी ने और अशोक तंवर वहाँ पर अपनी आम आदमी पार्टी और कई पार्टियों की यात्रा करते हुए पहुंच गए। बीजेपी ने उनको सिरसा से लोकसभा का टिकट दे दिया। अशोक तंवर को जब से टिकट मिला है तब से कई गांवों के अंदर, कई विधानसभा क्षेत्र ऐसे हैं, रतिया से, इसके साथ साथ दूसरा कल फतेहाबाद जिले के अंदर भी उनको विरोध का सामना करना पड़ रहा है। इस स्थिति में kumari selja को कांग्रेस का टिकट मिलने पर वो एक महत्वपूर्ण और विनिंग कैंडिडेट साबित हो सकती हैं। अब आपसे बात कर लें कि कांग्रेस ने जो अपनी स्क्रीनिंग कमेटी ने जो भेजे हैं नाम पैनल में, वो नाम कौन-कौन से हैं। तो कांग्रेस के द्वारा जो स्क्रीनिंग कमेटी द्वारा जो नाम भेजे गए हैं उनमें एक नाम तो kumari selja का है, इनके अलावा एक नाम वहाँ से गया हुआ है जरनैल सिंह का पूर्व विधायक, एक नाम वहाँ से गया हुआ है सुशील इंदौरा जी का, वो आजकल कांग्रेस में ही है, एक नाम वहाँ से गया है शीशराम केहरवाला, वो विधायक हैं आजकल। ये तमाम नाम, चार पांच नाम कांग्रेस की स्क्रीनिंग कमेटी ने भेजे हैं, लेकिन पहले नंबर पर जो नाम है वो kumari selja का है।
अगर kumari selja के नाम पर यहाँ पर किसी प्रकार की मनाही होती है, kumari selja मना करती है या कांग्रेस आला कमान सोचता है कि उनको कहीं और भेजें, तो फिर उस स्थिति में और नामों पर विचार होगा। लेकिन अगर kumari selja तैयार हैं तो फिर किसी और नाम पर यह विचार नहीं होगा। सिरसा के लिए फिर kumari selja का नाम तय है। और जो राजनीतिक लोग बताते हैं, जो kumari selja के संपर्क के लोग हैं, वो बता रहे हैं कि kumari selja ने सिरसा के लिए अपना मन बना लिया है। तो फिर इस लिहाज से मानकर चलें कि सिरसा के लिए कांग्रेस प्रत्याशी के तौर पर kumari selja का नाम फाइनल है। जब लिस्ट डिक्लेयर होगी तो उसके अंदर kumari selja का नाम घोषित हो जाएगा। वैसे आपको क्या लगता है कि क्या कांग्रेस, जिसके लिए खुद को प्रूव करने का समय है, क्या अब भी वो किसी गुटबाजी के अंदर लोकसभा चुनाव में लिप्त रहेगी? आपको क्या लगता है कि kumari selja सिरसा लोकसभा में कांग्रेस प्रत्याशी के तौर पर कितनी प्रभावी साबित हो सकती हैं? और आपको क्या लगता है कि उन्नीस सौ अट्ठानवे के बाद अब 2024 में लगभग 25 साल का ढाई दशक का समय बीत गया, उसके बाद जब kumari selja की सिरसा में वापसी होगी तो क्या सिरसा की जनता उनको वही पुराने वाला प्यार देगी? कमेंट्स बॉक्स में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दें और इस प्रकार के वीडियोस अपडेट्स के लिए हमारे साथ जुड़े रहें, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Desh Rojana का यूट्यूब चैनल। सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही Desh Rojana की खबरें सबसे पहले देखने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन।